yoga को रक्त संचार सुधारने, रक्तचाप को कम करने और पाचन सुधारने के साथ जोड़ा गया है। ये सभी रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद कर सकते हैं। नियमित अभ्यास से योग कोलेस्ट्रॉल के स्वस्थ स्तर को बनाए रखने और हृदय से जुड़ी बीमारियों का खतरा कम करने में मदद कर सकता है। आज के अभ्यास के लिए हम अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करने वाले योगासनों के क्रम को सीखेंगे। कृपया इस अभ्यास से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें। चलिए मैट पर शुरू करते हैं बालासन या शिशुआसन से। यह मुद्रा एक सौम्य और स्वास्थ्यकर आसन है जो शरीर को आराम देने और तनाव को कम करने में मदद करती है। सांस लें और मैट पर घुटने के बल आइए। हाथों को आगे की तरफ जमीन पर रखते हुए सांस छोड़ें और धीरे धीरे चेस्ट को जमीन की तरफ ले जाते हुए नितंब को पीछे की तरफ ले जाएं। रीढ़ की हड्डी को लंबा और सीधा रखें। अपने हाथों को आगे बढ़ाएं और अपने माथे को जमीन पर टिकाएं, जिससे छाती, नितंब और रीढ़ की हड्डी को खोला और फैलाया जा सके। 10 की गिनती तक इस मुद्रा को बनाए रखें और आराम करें। यहाँ से चलिए बढ़ते हैं अधोमुख श्वानासन, डाउनवर्ड फेसिंग डॉग की तरफ। सांस लेते हुए शुरू करें और अपने हाथों को कंधों की चौड़ाई जितनी दूरी पर रखें और घुटनों को नितंबों की चौड़ाई जितनी दूरी पर टेबल टॉप स्थिति में रखें। सांस छोड़ें और अपने शरीर को ऊपर और पीछे की ओर धकेलें। उलटा वी का आकार बनाएं। अपनी एड़ियों को फर्श की ओर दबाएं और नितंबों को एक तरफ से दूसरी तरफ ले जाएं। दोनों पैरों में खिंचाव का अनुभव करें। अब बारी बारी से प्रत्येक घुटनों को मोड़ें और दोनों पैरों में गहरा खिंचाव पाने के लिए दूसरे पैर की एड़ी को जमीन पर दबाएं। 10 की गिनती तक इस मुद्रा को बनाए रखें। इसी स्थिति में रहें और गहरी सांसें लें। यह मुद्रा पीठ, कोर और पैरों की मांसपेशियों को मजबूत करने में मदद करती है, साथ ही रक्त संचार में सुधार करती है। पश्चिमोत्तानासन या सीटेड फॉरवर्ड बेंड। सांस लें और मैट पर बैठ जाएं। अपने पैरों को सामने की ओर फैलाएं।
सांस छोड़ें और जैसे ही आप अपने पैर की उंगलियों तक पहुंचने के लिए आगे झुकते हैं, अपने पेट को अपनी रीढ़ की हड्डी की ओर खींचने पर ध्यान दें और 5 से 10 सांसों के लिए इस मुद्रा को बनाए रखें। अपने हैमस्ट्रिंग्स में गहरे खिंचाव का अनुभव करें और सांस को छोड़ते हुए इस मुद्रा में सम्मिलित हो जाएं। यह आगे की ओर झुकने वाली मुद्रा लिवर और किडनी को प्रोत्साहित करती है और पेट से अतिरिक्त चर्बी को दूर करती है। शलभासन से धनुरासन, लोकस्ट पोज से बो पोज। अपने पेट के बल लेट जाइए और हाथों को अपनी दोनों तरफ रखें। सांस लें और अपना दाहिना पैर ऊपर उठाएं। आपका पैर घुटनों से नहीं मुड़ना चाहिए। सिर और चेस्ट, सीने को जमीन से ऊपर उठाएं। इस स्थिति को 10 गिनतियों तक बनाए रखें। सांस छोड़ें और अपने पैर को नीचे आरंभिक स्थिति में ले आएं। इसी तरह बाएं पैर के साथ भी दोहराएं। अब सांस लें और जितना हो सके अपने दोनों पैरों को ऊपर उठाएं और सिर और चेस्ट से भी ऊपर की ओर उठाएं। 10 गिनतियों तक इस मुद्रा को बनाए रखें। यहां से खिंचाव को गहरा बनाने के लिए अपने दोनों टखनों को पकड़ें। सांस लें और जितना हो सके सिर और चेस्ट को ऊपर उठाएं। चेस्ट को विस्तृत करने पर लक्ष्य करें। यह आसन पेट के अंगों और श्वास प्रणाली को प्रोत्साहित करने में मदद करता है, साथ ही पीठ और कंधों को भी मजबूत बनाता है। सेतु बंधासन, ब्रिज पोज। अपनी पीठ के बल लेट जाएं, सांस लें और दोनों घुटनों को मोड़ें ताकि पैर जमीन पर सपाट रहें। अपने हाथों को अपने दोनों तरफ रखें ताकि हथेलियां फर्श की ओर हों, या आप बेहतर समर्थन के लिए अपने टखनों को भी पकड़ सकते हैं। अब अपनी पेल्विस को फर्श से ऊपर की ओर छत की तरफ धकेलें। जब आप यह करते हैं तो सांसों को छोड़ें। अपने शरीर को इस तरह ऊपर उठाएं कि आपकी गर्दन और सिर अब भी फर्श पर सपाट हों और आपका शेष शरीर एक पुल के जैसे हवा में हो। 10 गिनतियों तक इस स्थिति को बनाए रखें और छोड़ दें। यह मुद्रा श्वसन प्रणाली को मजबूत करने और थायराइड ग्रंथि को प्रोत्साहित करने के लिए उत्तम है और साथ ही उच्च कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित रखने में भी सहायक है।
अब हम योग अभ्यास के अंत में पहुंच गए हैं, तो अपनी यात्रा पर विचार करने के लिए कुछ क्षण लें। अपने द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को स्वीकार करें और एक स्वस्थ जीवन शैली को बनाए रखने और अपने कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम रखने के लिए आपने कितनी प्रगति की है, इस पर विचार करें। अभ्यास को कुछ क्षणों के विश्राम के साथ समाप्त करें। कृतज्ञता की सांस लें और करुणा की सांस छोड़ें। नमस्ते।